नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की टेनोल एम टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, टेनोल एम टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और टेनोल एम टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे की टेनोल एम टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Tenolol AM एक ग्रेंड नेम है Tenolol AM टाबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Tenolol AM टाबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन एमलोडिपीन 5MG और एटेनलोल 50MG होता है जब किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली Tenolol AM टाबलेट को लेने की सला दे सकता है Tenolol AM टाबलेट का उप्योग हाईपरटेंशन होने पर किया जाता है यानि जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए Tenolol AM टाबलेट का उप्योग किया जाता है Tenolol AM tablet Blood pressure को कं करती है और दिल का दोरा पढ़ने का और लगवा लगने के जोखिम को कं करती है क्योकि लंबे समय तक Blood pressure अधिक रहने की वज़ा से Kidney Failure, Heart Failure, दिल का दोरा पढ़ने का और लगवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ती का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती का ब्लड प्रेशर ज्यादा है Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में 10.00 AM Tablet की वज़े से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में 10.00 AM Tablet की वज़े से कुछ Side Effects हो सकते हैं जैसे हाथों व पैरों का ठंडा होना, शरीर में ठकान व कमजोरी होना, सिर्चक्राना, वजन का बढ़ना, सास फूलना, सिर्दर्ध होना, उल्पी आने का मन होना, पेट में दर्ध होना, पैरों में सूजन होना, घबराहट होना, दिल की धड़कन का धीमा होना, कब्ज होना और मीन अधिक आना आधी साइड इफेक्ट्स टेनोल एम टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं। लंबे समय तक टेनोल एम टैबलेट को लेने से पुरुशों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की टेनोल एम टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। टेनोल एम टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर टेनोल एम टैबलेट को दिन में केवल एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। टेनोल एम टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की टेनोल एम टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको टेनोल एम टैबलेट के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए। स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए। और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए। टेनोल एम टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। और टेनोल एम टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए। और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए। जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है। क्योंकि टेनोल एम टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद आ सकती है प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए टेनोल एम टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है TENOLOL AM tablet मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में TENOLOL AM tablet मा के दूद के जरीय बच्चे तक पहुंच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साईड इफेक्स पैदा कर सकती है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका टेनो नोल एम टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं